Welcome to VIGYAN CLASSES दोस्तों, मैं सुरेंद्र चौधरी आ गया हूं भैया आपके लिए एक जीडी का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके, और वो किस पे होने वाला है भैया? अपना इंडियन रेलवे पे भैया। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर बार जीडी में पूछा जाने वाला टॉपिक है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से देखना। कौन सा है? इंडियन रेलवे यानी भारतीय रेल। अब देखो पहला point, Indian railway is world third largest railway and mostly uses in our India. मतलब हम बात करें भारतीय रेल की तो ये विश्व में तीसरे स्थान पे आती है। किसमें? लंबी दूरी तय करने में, लंबाई के हिसाब से, है ना, और इसकी सर्विस के हिसाब से ये तीसरे नंबर पे आती है। और भारत में सबसे ज़्यादा यूज यूज करने वाला ट्रांसपोर्ट भी है, सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है इस वे को एक जगह से दूसरी जगह जाने पे। Railway is very cheap for going one place to another place. जो अपनी रेल है वो बहुत ही एक सस्ता है, सस्ता रास्ता है एक जगह से दूसरे जगह पे जाने के लिए। आगे देखते हैं, most of the people of our country using railway to avoid the traffic in highly populated country. यानी अधिकतर जो लोग हैं अपने देश के, मोस्ट ऑफ the people हैं, वो किसको यूज करते हैं? हमारे देश में रेल को यूज करते हैं। किसके लिए? ट्रैफिक, यानी जो ट्रैफिक को अवॉइड करने के लिए। तो भैया आप समझ गए होंगे किसमें, जहाँ पे जो पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा है, जैसे मुंबई शहरों की बात करें वहाँ पे लगभग सभी रेल का ही प्रयोग करते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, इससे उनकी टाइम की बचत हो जाए। आगे देखो, Indian railway is the world busiest railway in the world. यानी हम बात करें कि जो इंडियन रेलवे है वो विश्व की सबसे व्यस्त रेलवे है, यानी विश्व में सबसे व्यस्त रेलवे की बात करें तो वो इंडियन रेलवे ही है। और देखो, most of the cities of our country are linked by rail. यानी अधिकतर सिटी है, जो अधिकतर शहर है हमारे देश के, वो रेल से, रेल मार्ग से जुड़े हुए हैं एक दूसरे से। The main income of railway is not the passenger train but it's the main income of goods transportation. यानी हम बात करें, यानी जो अपनी रेलवे है उसकी मेन इनकम की बात करें, इनकम सोर्स क्या है उसका, जो अपने वो यातायात परिवहन होता है ना, पैसेंजर ट्रेन, वो नहीं है, बल्कि उनका सामान का एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना ही गुड्स ट्रांसपोर्टेशन मेन है इंडियन रेलवे के लिए। समझ गए? तो ये भी ये छह पॉइंट हो गए इंडियन रेलवे के लिए। अब बात करें इनकी कुछ जो प्रॉब्लम्स है, उनके अगेंस्ट क्या चीजें हैं, उन चीजों की अपन बात करते हैं। पहला पॉइंट देखो, Sometimes Indian railway facing many problems like train accident and train robbery. यानी कुछ समय कई बार क्या होता है, जो अपनी भारतीय रेलवे है वो कई चीज़ों का सामना करती है, कई समस्याओं का। जैसे कई बार क्या होता है, ट्रेन एक्सीडेंट हो जाते हैं जिससे बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। और हम बात करें एक ट्रेन रोबरी की, कि ट्रेन के अंदर जो रोबरी होती है वो भी बहुत ज़्यादा होती है। अब देखिए उसके कुछ आंकड़े हैं, देखो in last five year approximate पंद्रह crore material robbed but present time RPF play good role to control on robbery. यानी हम पिछले पाँच सालों की आंकड़ों की बात करें तो लगभग पंद्रह करोड़ का सामान, पंद्रह करोड़ करोड़ रुपयों का सामान चोरी हो चुका है। कहाँ से? इंडियन रेलवे में से। जैसे किसी की चेन स्नेचिंग हो गई वहाँ पे कुछ है ना, ज्वेलरी की वगैरह रोबरी, इस टाइप के एक्सीडेंट होते हैं रेलवे में। लेकिन अपने प्रेजेंट टाइम में आरपीएफ है, जो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स है, वो एक बहुत ही अच्छा रोल निभा रही है इन रोबरियों को कंट्रोल करने के लिए। और देखते हैं थर्ड पॉइंट देखो, there are also some problem for Indian railway like old infrastructure, lack of maintenance, low fare and lack of quality service. यानी हम बात करें कि इसके अलावा भी कई प्रॉब्लमें हैं, कि कुछ प्रॉब्लमें और है जो भारतीय रेलवे सामना कर रही है। जैसे हम बात करें ओल्ड इंफ्रास्ट्रक्चर, यानी आज़ादी के बाद जब पहली बार रेलवे लाइन बिछी उसके बाद मेंटेनेंस तो हो रहा है लेकिन वो काफ़ी कम हो रहा है, यानी एक नया इंफ्रास्ट्रक्चर स्थापित नहीं कर पा रहे हैं हम। एंड लैक ऑफ मेंटेनेंस, कई जगह क्या होता है अच्छी तरह से उनकी देखभाल नहीं हो रही, जैसे पटरियों की हुई, रेलवे स्टेशन हो गई, रेलवे डॉकयार्ड होता है जहाँ पे ट्रेनें बनाई जाती है, तो वो जो पुरानी ट्रेनें उनका मेंटेनेंस नहीं हो पा रहा ढंग से। और देखें लो फेयर, यानी कम किराया होता है, रेलवे का ट्रांसपोर्टेशन का किराया बहुत कम होता है, ये भी एक कारण है रेलवे का एक धीरे ग्रोथ होने का। और लैक ऑफ क्वालिटी सर्विस, यानी लोग जो होते हैं रेलवे के एम्प्लॉय होते हैं, है ना, तो वो क्या है एक अच्छा क्वालिटी टाइम नहीं स्पेंड कर पा रहे हैं रेलवे के लिए, है ना, तो लैक ऑफ क्वालिटी सर्विस भी है इसमें, है ना, प्रॉब्लम से। आगे देखो, so we can say that in present time Indian railway want to many demand to many good demand to fulfil. यानी हम इसलिए हम कह सकते हैं कि जो भारतीय रेल है वर्तमान समय में बहुत सी ऐसी उसकी डिमांड है जो वो पूरी करना चाहेगी, है ना। तो भैया ये आपका अपन बात करें इंडियन रेलवे पे फिनिश हो चुका है ये टॉपिक। आप ये पूरे एकदम शानदार टॉपिक सिर्फ आपके लिए है बनाए हुए, तो आप इनको अपनी कॉपी में लिख लेना और अपने तरफ से भी कुछ ऐड कर देना। और भी अगर कुछ आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालना, लाइक करना वीडियो को और शेयर और सब्सक्राइब तो करना ही करना है। भैया मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।